Hello my lovely YouTube family Savi this side welcome to my YouTube channel I hope आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। वेल, मैं भी एकदम फाइन हूँ and once again thanks for your tremendous love and support towards my initiative and इसी इनिशिएटिव के मोटिव को ध्यान में रखते हुए आज कुछ टॉपिक्स हैं डिस्कशन के लिए। अगर आप उनका एक्सपीरियंस रखते हैं नॉलेज रखते हैं तो प्लीज़ अपने थॉट्स ज़रूर रखिएगा कमेंट सेशन में बिकॉज़ आप किसी की हेल्प कर रहे हैं वो थॉट्स रख के। एंड सेकेंडली इससे आपका नॉलेज बढ़ेगा ही कम बिल्कुल भी नहीं होगा। So keep helping each other तो बढ़ते हैं आज की टाइमलाइंस में आगे। जो पहली टाइमलाइन हमारे पास है वो एक्चुअली रिफ्यूज़ल की है। कल मुझे इंस्टाग्राम पे इनका मैसेज आया था that she got refusal for her husband file and उन्होंने अप्लाई किया था अप्रैल ट्वेंटी वन में। और रिफ्यूज़ल का रीज़न जो उन्होंने मुझे बताया वो फंड्स को लेकर बताया, लेकिन उन्होंने एग्जैक्ट नहीं बताया। मैंने जब पूछा उनसे कि कितना फंड उन्होंने शो किया था तो उन्होंने नहीं बताया। फिर मुझे ऐसा लगा ना कि जैसे जले पे नमक डालते हैं, अगर मैं ज़्यादा पूछताछ करूँगी सो मैंने नहीं पूछा। It is sad to hear क्योंकि हम एक डेढ़ साल इंतज़ार करते हैं और फिर एकदम से रिफ्यूज़ल आ जाता है तो बहुत बुरा लगता है। But better luck next time next PPR हमारे पास है ट्वेंटी फोर्थ मार्च को इन्होंने अप्लाई किया था। बायोमेट्रिक इनके अपफ्रंट थे क्योंकि इनका प्रीवियस रिफ्यूज़ल के चक्कर से बायोमेट्रिक हो चुका था। इन्होंने दोबारा से मेडिकल अपफ्रंट ही करवाया था एटीन जनवरी 2022 को। पीपीआर इन्हें रिसीव हुई है टेंथ मार्च 2022 को। Many many congratulations to you yes May की टाइमलाइन है। इन्होंने अप्लाई किया था सिक्स मई को, बायोमेट्रिक इनके हुए थे ट्वेंटी सिक्स जुलाई को। मेडिकल अपफ्रंट थे नवंबर 25 2021 के। पीपीआर रिसीव हुई है टेंथ मार्च 2022 को। कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू नेक्स्ट हमारे पास कमेंट सेशन में ही कल क्या आया हेलो सेवी जी गॉट पीपीआर इनकी प्रोफ़ाइल थी spouse open work permit plus visitor visa for kids and इन्हें रिसीव हुई है पीपीआर सिर्फ़ अपने बच्चों के लिए। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू इन्होंने अप्लाई टेंथ मई को किया था। मेडिकल इनका ट्वेंटी एट जून 2021 को हुआ था and he is waiting for his spouse open work permit file so आज पीपीआर काफ़ी कम थी पीपीआर टाइमलाइंस इसका रीज़न ये हो सकता है कि आप लोगों ने शेयर ही ना कराओ, क्योंकि जब हमें पीपीआर मिलती है ना तो कई लोगों को मैंने देखा है कि वो भूल जाते हैं। कुछ और काम भी होते हैं, इसलिए वो शेयर करना भूल जाते हैं। एनीवेज कल हमारे पास बहुत सारी पीपीआर्स होंगी। होप फॉर द बेस्ट लेकिन हम इससे पहले कमेंट सेशन से डिस्कशन के लिए टॉपिक उठा लेते हैं। नितिन पवार जी का कमेंट है as per the G C M S notes his spouse open work permit has been shown approved but IRCC ने कोई पासपोर्ट रिक्वेस्ट लेटर रिलीज़ नहीं किया है। अप्लाई किया था इन्होंने अप्रैल 2021 में वीज़ा शो हो रहा है अप्रूव्ड जून 2021 में, लेकिन इनका पासपोर्ट रिक्वेस्ट नहीं इन्हें मिली है। सो, अगर आपको ऐसा कोई केस दिखा हो या आपने एक्सपीरियंस किया हो तो तो प्लीज़ कमेंट सेशन में अपने व्यूज़ ज़रूर रखिएगा इस मैटर में।
सो next जो क्वेरी है वो मेरी ही एक सब्सक्राइबर है फ्रॉम नेपाल, उन्होंने गलती से बाय मिस्टेक उन्होंने करवा लिया है विजिटर वीज़ा का मेडिकल, जबकि उन्हें करवाना था वर्क वीज़ा का मेडिकल। सो हर क्वेश्चन इज़ क्या ये वैलिड रहेगा फॉर वर्क वीज़ा? तो अगर आप इसका नॉलेज रखते हैं, अगर आपको इसका कोई भी एक्सपीरियंस है, so please help her out. So आप स्क्रीन पर अभी देख रहे होंगे कल के पोलिंग के मैं रिजल्ट शेयर कर रही हूँ। आप इससे एक आइडिया लगा सकते हैं कि किस मंथ के किस कैटेगरी के कितने एप्लीकेंट्स अभी रहते हैं। So we are on the same boat. अगर आप फैब के एप्लीकेंट हैं तो ऐसा मत सोचिए कि अक्टूबर वालों की पीपीआर आ रही है, हम लोग पीछे रह गए। कुछ प्रोसेसिंग्स में लेट लगती है, इट्स ओके, बस रिफ्यूज़ल नहीं आना चाहिए किसी का भी। बिकॉज कल जब मैं उन एप्लीकेंट से बात कर रही थी जिनका रिफ्यूज़ल आया, शी वॉज वेरी सैड। तो बहुत बुरा लगता है, हम लोग इतना वेट करते हैं और फिर जाके रिफ्यूज़ल मिलता है, तो हमें किसी से कुछ शेयर करने का ज़्यादा मन भी नहीं होता है बिकॉज वो बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग सिचुएशन होती है। सो, ये थी आज की टाइमलाइंस और जो क्वेरी हम मैंने पूछी है आपसे, प्लीज़ उनके आंसर्स आप ज़रूर दीजिएगा। एंड कल मिलते हैं बहुत सारी पीपीआर्स के साथ, और अपनी पीपीआर टाइमलाइन शेयर करना ना भूलें। So thank you, bye bye, take care. मिलते हैं कल के व्लॉग में।